मार्केट पिछले कई दिनों से वोलेटाइल नज़र आ रहा है और दोनों ही तरफ काफ़ी बड़े बड़े मूव हमें देखने को मिल रही है, बड़े स्विंग देखने को मिल रहा है। तो देखते हैं कि आगे ये कैसा परफॉर्म करेगा मार्केट और डेटा पे इस पे क्या चल रहा है। Hello all, this is Kumar Chandan, welcome to Stock Fixers. बात करेंगे Nifty के ऑप्शन चेन की, OI की, OI डेटा की। जैसा कि हम लोग बात कर रहे थे कि मार्केट में एक बड़े स्विंग हमें देखने को मिल रहा है, तो इस स्विंग के पीछे एक डेटा काम करता है, वह है India VIX की। आगे हम लोग जैसे जैसे Election के करीब बढ़ते जाएंगे, चुनाव हमारे सामने आता जाएगा, नज़दीक आएगा, वैसे वैसे इस India VIX का इम्पोर्टेंस मार्केट में बढ़ता जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग इस India VIX को थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि यही मेन रीजन है, यही मेन कारण है कि मार्केट में हम लोग दोनों तरफ एक बड़ा मूव देख रहे हैं। Nifty में 400-500 पॉइंट का एक स्विंग देख रहे हैं कि लो भी हमें एक बड़ा सा बन रहा है और ऊपर हाई भी बन रहा है। अगर आप India VIX को यहाँ पे देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि India VIX ये हमेशा रेंज में रहना पसंद करता है और जैसे जैसे कोई इवेंट आता है, जैसे हमारे सामने आपका Election आने वाला है, ये इवेंट है, तो इसमें थोड़ा ये लोअर रेंज से ऊपर की तरफ जाता है, तो ये रेंज में रहता है कि इसका अपर रेंज होता है, नीचे एक लोअर रेंज होता है और इस रेंज के बीच ही यह मूव करते रहता है। जैसे जैसे कोई वोलेटाइल इवेंट आता है तो इसे इस पर हमें ऊपर की तरफ मूव देखने को मिलती है और इसमें जैसे जैसे ऊपर की तरफ मूव देखने को मिलती है वैसे ही मार्केट में हमें अनस्टेबल मूवमेंट स्विंग देखने को मिलती है। मतलब जितना ज़्यादा वोलेटाइल आपका ये India VIX दिखाई पड़ेगा, मार्केट भी उतना ज़्यादा वोलेटाइल नज़र आएगा, मार्केट में उतने ही बड़े बड़े स्विंग नज़र आएंगे। तो आप देखेंगे कि अभी ये अभी मी आपका ये मीडियन पे है और इसको क्रॉस करके ऊपर की तरफ अगर अपर रेंज की तरफ जाएगा और उसके ऊपर भी निकलेगा, Election के समय जैसे जैसे करीब जाएंगे तो ये उसके ऊपर निकलेगा और यह क्या करेगा, हमारे मार्केट में एक बड़ा रेंज क्रिएट करेगा, जो Nifty मार्केट दोनों ही तरफ उस रेंज में मूव कर सकती है, एक बड़ा सा रेंज होगा। एक अलग से video मैंने बना रखा है India VIX के ऊपर, विक्स के ऊपर, वोलेटिलिटी के ऊपर। अगर आप उसे नहीं देखे हैं तो उसे देख सकते हैं, इसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। हम आ गए हैं Nifty के ऑप्शन चेन के ऊपर। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बात करते हैं Nifty की, तो Nifty की क्लोजिंग सबसे पहले देखेंगे। 21,853 पे इसकी क्लोजिंग हुई है और हम लोग बात कर रहे हैं 8 फरवरी की एक्सपायरी की बात हम लोग कर रहे हैं। आप देखेंगे कि Nifty के ऊपर हमें कहाँ कॉल पोजीशन बनते हुए दिखाई पड़ रहा है और पुट पोजीशन बनते हुए दिखाई पड़ रहा है। और आप इधर देखेंगे तो यहाँ इस जगह देखिए, One lakh fifteen thousand lots का open interest आपको इस जगह दिखेगा और आपका थर्टी सेवन थाउजेंड लॉट्स का open interest एडिशन भी इस जगह दिखेगा। लेकिन स्ट्राइक देखिए ये कहाँ पे है, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का स्ट्राइक है। ये इतना बड़ा आ, इतना दूर जाके ये कॉल राइटर्स हमें यहाँ पे पोजीशन देखने को मिल रही है। थोड़ा ऊपर जाएंगे तो पता चलेगा कि आप इस जगह भी देखेंगे कि नाइन्टी एट थाउजेंड के ऊपर नाइन्टी एट थाउजेंड लॉट्स का open interest इस जगह खड़ा है, नाइनटीन थाउजेंड लॉट्स का open interest एडिशन है, स्ट्राइक है ट्वेंटी टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड का। इसके नीचे जाए तो इस जगह देखेंगे ट्वेंटी एट्टी थाउजेंड लॉट्स का open interest खड़ा है, थर्टीन थाउजेंड लॉट्स का एडिशन, स्ट्राइक है ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इसके अलावा भी आप देखेंगे इस जगह नाइन्टी थाउजेंड लॉट्स का open interest, इस जगह नाइन्टी थाउजेंड लॉट्स का open interest, ट्वेंटी टू थाउजेंड का स्ट्राइक और ट्वेंटी टू थाउजेंड टू हंड्रेड का स्ट्राइक। मतलब आप देखेंगे तो यहाँ इस ऑप्शन चेन के ऊपर जो कॉल पोजीशन है वो काफ़ी दूर दूर बना हुआ है। कॉन्फिडेंस थोड़े से कम लग रहा है राइटर्स के ऊपर, इस पूरे ऑप्शन चेन के ऊपर। कॉन्फिडेंस कम लगने का मतलब है कि मार्केट में ट्रेडर्स को लग रहा है कि मार्केट में बड़ा स्विंग दिखाई पड़ रहा है, लग क्या रहा है, दिखाई भी पड़ रहा है कि मार्केट में बड़ी स्विंग है और वे अपने पोजीशन को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, इसलिए हमें दूर दूर पोजीशन बनते हुए दिखाई पड़ रहा है। तो शायद भी आपको सेम कहानी दिखाई पड़ेगा। इस जगह देखिए नाइन्टी थ्री थाउजेंड लॉट्स का open interest आपको दिखेगा, फिफ्टी वन थाउजेंड लॉट्स का open interest एडिशन दिखेगा, ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का स्ट्राइक है। और इसके नीचे आप देखेंगे इस जगह एट्टी सेवन थाउजेंड लॉट्स का open interest, twenty one thousand five hundred का स्ट्राइक है। और इसके बाद आप थोड़ा और नीचे जाएंगे तो आपको एकदम से दूर आपको ट्वेंटी वन थाउजेंड के स्ट्राइक के ऊपर वन लाख थर्टीन थाउजेंड लॉट्स का open interest आपको दिखेगा, फोर्टी नाइन थाउजेंड लॉट्स का open interest एडिशन है, ट्वेंटी वन थाउजेंड का स्ट्राइक है। तो देखिए कहाँ कितना बड़ा रेंज आपको दिखाई पड़ रहा है, ये ट्वेंटी वन थाउजेंड से ट्वेंटी थ्री थाउजेंड तक का रेंज दिखाई पड़ रहा है। मतलब Nifty के ऊपर ये टू थाउजेंड पॉइंट्स का रेंज दिखाई पड़ रहा है। अब बात यहाँ फिर से घूम फिर के आ जाती है India VIX की। तो ये जो रेंज आपको इतना बड़ा दिखाई पड़ रहा है, दूर दूर जो ये ट्रेडर्स आपको दिखाई पड़ रहे हैं, पहले क्या होता था कि ये ऑप्शन राइटर्स बहुत कम रेंज पे ही रहा करते थे, इतनी दूर दूर पोजीशन नहीं बना के रखते थे। अभी क्या हो रहा है, ये पोजीशन दूर दूर बन रहा है। यही रीजन है कि जो सपोर्ट और रेसिस्टेंस बन रहे हैं वो कमज़ोर बन रहे हैं और वो आसानी से ब्रेक कर रहे हैं, नीचे भी और ऊपर भी, और दोनों ही तरफ मूव आ रहा है। और ये आपका इफेक्ट है India VIX का।
देखिए India VIX का एक और इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर आप थोड़ा सा भी ऑप्शन चेन को फॉलो करते हैं या फिर मेरी एनालिसिस पीछे देखे हैं, अगर नहीं देखे हैं तो पीछे के वीडियो में आप ये क्रॉस चेक करने के लिए देख सकते हैं, तो आपको पता चलेगा कि ये जो पोजीशन बन रहा है OI का जो पोजीशन आपको कॉल साइड में और पुट साइड में दिखाई पड़ रहा है, यहाँ वॉल्यूम कम हो रहा है, यहाँ पे पार्टिसिपेशन हमें कम हो दिखाई पड़ रहा है। आपको पहले के मुकाबले यहाँ पे जो लॉट्स का कॉन्ट्रैक्ट्स के लॉट्स हैं वो कम है। मतलब ये है कि ये जो मूव आपको मार्केट में दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पे वॉल्यूम कम है, इस वजह से ये वोलेटिलिटी बढ़ रही है और इसमें हमें कमी देखने को मिलेगी। जैसे जैसे वोलेटिलिटी हाई होगा यहाँ पे कमी दिखाई पड़ेगा, जैसे जैसे Election की तरफ हम लोग बढ़ेंगे वैसे वैसे हमें इस पर कमी दिखाई पड़ेगी। तो देखिए अब हम लोग काफ़ी वोलेटाइल मार्केट में है, तो रेंज तो हम लोगों ने आ, रेंज जो हमें निकल के सामने आ रहा है तो एक बड़ा सा रेंज दिखाई पड़ रहा है, 21,000 से 23,000 तक का रेंज एक बड़ा वाला रेंज दिखाई पड़ रहा है। लेकिन इसको छोड़ के एक छोटा रेंज की भी बात कर लें तो 21,600 से आपका जो छोटा रेंज दिखाई पड़ रहा है वो आपको दिखेगा 20,200 तक का। ये एक रेंज दिखाई पड़ रहा है 20,600, 20,500 से 21,600, 21,500 से 20,200 तक का एक रेंज दिखाई पड़ रहा है और ऊपर 22,500 का एक ये 1000 पॉइंट के करीब का ये छोटा रेंज है। तो सोच लीजिए आप ये छोटा रेंज कह सकते हैं उसे, ये एक अपने आप में बड़ा रेंज है, लेकिन इस वोलेटिलिटी के हिसाब से ये एक छोटा सा रेंज है जिसको आपको ध्यान में रख के ध्यान में रखना है। पिवट स्ट्राइक है यहाँ पे 22,000 का स्ट्राइक है, यह हमारे लिए पिवट स्ट्राइक का काम करेगा। यहाँ करीब 90,000 लॉट्स का open interest आपको कॉल में दिखेगा और आपको 45,000 लॉट्स का open interest आपको पुट में दिखेगा। तो ये आपका एक पिवट स्ट्राइक हो रह सकता है और मे बी 21,900 का भी एक पिवट स्ट्राइक आप कंसिडर करेंगे, लेकिन साइकोलॉजिकल पॉइंट 22,000 का है, इसलिए मैं उसे एक पिवट स्ट्राइक आप आ, समझ रहा हूँ। तो इसके ऊपर हम लोग रहेंगे तो 21,100, 200 के तरफ जाएंगे, इससे ब्रेक किया तो 22,300, 400, 500 की तरफ बढ़ेंगे। अगर इसके नीचे हम लोग गए 21,000 के नीचे रहेंगे तो 21,800, 700, 600 की तरफ हम बढ़ सकते हैं। और ये मूव दोनों ही तरफ आ सकता है मार्केट में, दोनों ही तरफ हो सकता है। किसी किसी दिन आपको ऐसा मिलेगा कि ये जो रेंज है Nifty दोनों ही तरफ के रेंज को टच करके आ रहा है या मूव कर रहा है, घूम रहा है, आपको ये ऐसा दिखाई पड़ेगा।
चेंज दिखाई पड़ेगा आपको यहाँ पे, कॉल के OI में एडिशन दिखाई पड़ेगा और हमें जो एलटीपी में चेंज दिखाई पड़ रहा है पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है। ये एक इंडिकेशन यहाँ पे ये है कि हमें कॉल बायर्स दिखाई पड़ रहे हैं, इस ऑप्शन चेन के ऊपर कॉल बायर्स दिखाई पड़ रहे हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो एलटीपी में जो चेंज दिखाई पड़ रहा है वो नेगेटिव दिखाई पड़ रहा है। ये इंडिकेट करता है कि यहाँ पे हमें पुट राइटर्स दिखाई पड़ रहे हैं। तो एक और चीज़ आप देखें, यहाँ पे हमें कॉल साइड के open interest में अनवाइंडिंग दिखाई पड़ रहा है। तो ये एक इंडिकेशन यहाँ पे भी है कि थोड़ा सा मार्केट आपको यहाँ पे कॉल राइटर्स में थोड़ा सा कॉन्फिडेंस कम दिखाई पड़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पे करते हैं पीसीआर की, पीसीआर 0.86 के ऊपर दिखाई पड़ रहा है, कंफर्टेबल दिखाई पड़ रहा है, बता रहा है कि हमें थोड़ी सी ऊपर की तरफ मूव देखने को मिलेगा Nifty के ऊपर। मैक्स पेन आपका 21,900 पे है और इसके नीचे हमें क्लोजिंग देखने को मिली है, तो ये भी थोड़ा सा पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है क्योंकि ऊपर की तरफ आपका मैक्स पेन है। देखिए जो हम लोग बात कर रहे थे कि पुट साइड में हमें पुट राइटिंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है और कॉल साइड में हमें कॉल बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है। तो अगर हम ट्रेंड की बात करें, ट्रेंड की बात करें तो ओवरऑल जो ट्रेंड हमें दिखाई पड़ रहा है आपके Nifty के ऊपर, ये पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है। ट्रेंड आपका पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है और कहाँ तक आपको पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है इस मंथ तक का जो लेवल निकल के आ रहे हैं आपको देखिए 23,000 तक के लेवल आपको दिखाई पड़ रहे हैं। तो शायद इस मंथ में 23,000 तक के लेवल हमें देखने को मिल सकता है, इतना पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे ज़बरदस्त पुट राइटिंग भी और कॉल बाइंग भी होते हुए दिखाई पड़ रही है। लेकिन एक और चीज़ आपको ध्यान देने वाली बात है कि जो India VIX है वो इंक्रीज कर रहा है, इसका मतलब ये है जो ये मूव रहेगा वन साइडेड नहीं रहेगा, हमें दोनों ही तरफ मूव देखने को मिलेंगे। जो बड़ा सा रेंज हम लोगों ने देखा पीछे 21,000 से 23,000 का, तो मे भी ये दोनों ही रेंज इस मंथ मार्केट टेस्ट कर सकता है। तो ये रहा ओवरऑल एनालिसिस। बताइए कि आपको इनमें से कौन सा डेटा सबसे ज़्यादा पसंद है कमेंट में, और बताइए आपका ये एनालिसिस कैसा लगा। Thank you very much for watching.